Hello नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ITI and cits welder trade channel में। चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं स्क्वायर ButtJoint. जैसे आप थंबनेल देख के समझ गए होंगे कि हम क्या बनाने वाले हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को आपको सिंपल सा लाइक करना है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों। दोस्तों आपको यहाँ लिखना है, सबसे पहले स्टार्टिंग में आपको यहाँ से स्टार्ट करना है। तो आप लिखेंगे क्या, सबसे पहले आपको डेट ऑफ स्टार्ट लिखना है, जिस दिन आप स्टार्ट करेंगे वो डेट। ठीक है, तो मैंने यहाँ लिख दिया डेट ऑफ स्टार्ट। ठीक है, तो डेट ऑफ स्टार्ट लिखने के बाद जो भी डेट है आपकी मेंशन कर दें। उसके बाद यहाँ लिखना है आपको इस साइड डेट ऑफ क्लोज। ठीक है दोस्तों, ये लिखने के बाद आपको एम लिखना है, जो भी आप बनाएंगे वो एम यहाँ पे लिखना ज़रूरी है आपको। ठीक है, तो क्या एम है हमारा, तो हम आज बनाने वाले हैं स्क्वायर ButtJoint. तो लिखेंगे to make a square butt joint. ठीक है, to to make a square butt joint using using the given, जो भी आपको मिला है, using the given M S flat pieces by, जो भी आपकी वेल्डिंग चलेगी। यानी दोस्तों स्टार्टिंग हमारी क्या चलती है, आर्क वेल्डिंग, तो यहाँ लिखेंगे बाय आर्क वेल्डिंग। ठीक है दोस्तों, तो ये लिखने के बाद आपको अब बनाना है आपको स्क्वायर ButtJoint कैसे बनता है, तो आप वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। ठीक है, तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको पेज के सेंटर में आना है, बीच में आना है, सेंटर से नीचे भी आ सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे आने के बाद आपको अपने जो भी है स्केल पेंसिल आप ये ज़रूर रख लें। ठीक है, आपके इसके बगैर काम नहीं होगा। ठीक है, मैं हर वीडियो में बताता हूँ। तो आपको एक चार चीज़ चाहिए, स्केल, डी और एक इरेजर और एक पेंसिल। ठीक है, ये दोस्तों बेसिक है, कम से कम आपको आपके पास ये तो होनी चाहिए। ठीक है, आप दोस्तों इसको सेट स्क्वायर से भी और प्रकार से भी बना सकते हैं। दोस्तों पिछली वीडियो मैंने बनाया है, क्या बताया है आपको कैसे प्रकार से बनता है क्या कुछ। ठीक है, तो आपने वीडियो नहीं देखी तो आप वो भी जाके देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो जो होने वाली है हम इनसे ही बनाएंगे। ठीक है, ये बच्चों ये दोस्तों बेसिक है, ये हर एक बच्चों के पास होनी चाहिए अगर आपने आईटीआई में एडमिशन लिया है तो, या सीआईटीएस में सीआईटीएस कर रहे हैं तो। ठीक है, तो दोस्तों आपको क्या है कि आधे से जो है नीचे आपका आना है और आपको एक सिंपल सा क्या करना है, ऐसे एक डॉट लगाना है कहीं पे भी। ठीक है दोस्तों, सेंटर से थोड़ा इधर लगाएं कि आपका इधर भी स्पेस बच जाए और इधर भी स्पेस बच जाए। ठीक है, तो ऐसे मैंने डॉट लगा दिया दोस्तों। अब इसको आपको क्या करना है, इसको सीधा जो है 90 डिग्री में इसको नीचे करना है। ठीक है दोस्तों, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो ये दोस्तों आपको 90 डिग्री में जो है इसको 10 एम एम नीचे करना है। ठीक है, तो इतना करने के बाद दोस्तों आपको हो गया। ऐसे करने के बाद दोस्तों एक लाइन इसके सहारे से सीधी लाइन ड्रॉ कर दें। ठीक है, इसी के सहारे से।
ठीक दोस्तों, तो आपको दिख रहा होगा मैंने एक लाइन ऐसे ड्रॉ करी है। अब दोस्तों इसका काम शुरू होता है। अब दोस्तों ये जो आप 90 देख रहे हैं और ये वाला भी है, ये 90 भी होगा, तो इसको आपको ऐसे सेट करना है, ठीक है। जैसे मैं बता रहा हूँ ऐसे कीजिएगा, ठीक दोस्तों। आप ये देख ध्यान दें कि ये लाइन जो है इस लाइन के समांतर हो यानी इसके ऊपर ही हो, ठीक है। तो दोस्तों आपका ऐसे सेट है, ऐसे सेट है, इसको पकड़ लीजिए आप, यहाँ पे थर्टी पे एक पॉइंट लगा दीजिए और इस साइड भी एक थर्टी पे एक पॉइंट लगा दीजिए, ठीक है। दोस्तों थोड़ा सा हमारा हिल गया तो इसको हम दोबारा देखते हैं कि हमारा जो है गलत ना हो। तो थर्टी पे इस साइड लगा और थर्टी पे इस साइड हमने लगा दिया, ठीक है। ठीक दोस्तों, अब इतना करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि आपको इस स्केल से आप इसको डी को है जो इसको साइड में रख सकते हैं और स्केल से आपको इस साइड जो है फाइव सेंटीमीटर इसके जो आपने डॉट लगाया था एक लाइन ऐसे ड्रॉ कर देनी है, ठीक है। तो यहाँ से मैंने ये लाइन ऐसे ड्रॉ कर दी, ठीक है। ठीक दोस्तों, और आपको इस साइड आपको फाइव लिया था इस साइड, तो इस साइड आप कितना लेना है, आपको इस साइड आपको लेना है टेन, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि मैं इस डॉट के सहारे ही चल रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक आप टेन पे एक लाइन ऐसे खींच दें, ठीक है। ठीक है दोस्तों, अब आपको क्या करना है कि आपको नीचे आना है थोड़ा, इसके जो आपने फाइव सेंटीमीटर लिया था ये, तो दोस्तों आपको क्या करना है कि अब यहाँ से आपको जो टेन एम mm नीचे आना है, ठीक है। नाइन्टी डिग्री पे आए दोस्तों, बिल्कुल सीधा होता है नाइन्टी डिग्री, ठीक है। तो यहाँ पे आए और यहाँ तक एक डॉट आपने ऐसे लगा दिया। और इस साइड भी आप क्या करें कि सेम यही प्रोसेस, आप इधर आएँ और यहाँ भी आपको एक लाइन इतनी ड्रॉ कर देनी है, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों आपको इसको मैच करा देना है जल्दी जल्दी, ठीक है। तो दोस्तों ये मैंने इसको ऐसे मैच करा दिया और ये भी हमने ऐसे मैच करा दिया, ठीक है। ठीक दोस्तों, तो आप ऐसा बनाना सीख गए होंगे। अब दोस्तों आपको क्या करना है कि आपको फिर से डी लेना है और दोस्तों डी लेने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ से ऐसे यहाँ पे जाएं, ठीक दोस्तों। आप इसको देखें कि ये 90 पे है, बिल्कुल ये सीधा सीधा होना चाहिए ये वाली, ठीक है। और आपको यहाँ पे लेना है 30 पे, ठीक है। दोस्तों आप इसको सेट स्क्वायर वगैरह से बना सकते हैं। दोस्तों सेट स्क्वायर से बनाना और प्रकार से बनाना चाहते हैं तो दोस्तों आप नहीं आता आपको बनाना तो आप Comments Box में कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके लिए जो है वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो आप उससे भी सीख जाएंगे कैसे बनता है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों हम बेसिक चीज़ से चीज़ से उसे बना रहे हैं कि ये दोस्तों हर एक बच्चों के पास होती है डी और स्केल, ठीक है। तो दोस्तों आपको मैंने लाइन खींच के दिखाई, ठीक है। अब दोस्तों ये पॉइंट और ये पॉइंट जो है इसका दोनों वाला सिरा मिला देना है आपको, ठीक है। तो दोस्तों ये देखिए आप, सब कुछ आपके सामने ही हो रहा है, ठीक है। तो दोस्तों ये मैंने एक प्लेट जो है तैयार कर दी, ठीक है।
ये दोस्तों हमने एक प्लेट तैयार कर दी, ठीक है। प्लेट कर, तैयार करने के बाद आपको क्या करना है कि आपको दोस्तों ये आपने फाइव लिया था और इस साइड भी फाइव लिया था हमने, तो फाइव यहाँ पे आप देखेंगे ऐसे फाइव पे दोस्तों आपको दो सेंटीमीटर इस साइड छोड़नी है और दो सेंटीमीटर इस साइड छोड़ना है, ठीक है। तो देखिए एक और दो, तो दो साइड छोड़ के यहाँ पे डॉट लगा दिया हमने और एक दो, दो सेंटीमीटर छोड़ के इधर दो डॉट लगा दिया, ठीक है। अब दोस्तों इधर सेम यही करना है आपको, ठीक है। आपने पिछली वाली वीडियो देखी होगी तो आपको पता है कि कैसे प्लेट बनाते हैं। इसमें दोस्तों मेन जो काम है अब स्टार्ट हो गया। फिर आप दो पॉइंट छोड़ के यहाँ पे लगा दीजिए, आप यहाँ से भी दो सेंटीमीटर छोड़ के एक यहाँ पे से डॉट लगा दीजिए, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों आपका ऐसे डॉट वॉट तैयार हो गया होगा, तो आप डॉट से डॉट मिला दीजिए, इस वाले पॉइंट को इस वाले पॉइंट से मिला दीजिए, ठीक है। फिर इसे भी आपको क्या करना है, इसे भी मिला देना है आपको, ठीक है दोस्तों। तो आपका जो है ये आप देख सकते हैं कि हमारा ये तैयार हो गया। सॉरी दोस्तों ये थोड़ा हमारा टेढ़ा हो रहा था तो मैं सीधा कर रहा हूँ इसको, ठीक है दोस्तों। तो आपका ऐसा तैयार हो जाएगा। ऐसा तैयार होने के बाद दोस्तों आपको इसको फिर से क्या करना है कि नीचे से आपको क्या लेना है, दो सेंटीमीटर लेना है, ठीक है। तो दो सेंटीमीटर हमारा कहाँ आ रहा है देख लीजिए, अपने स्केल से देखिएगा, ठीक है, नहीं तो अंदाजे से लेंगे तो थोड़ा सा गड़बड़ होने का चांस है, ठीक है। दो सेंटीमीटर इस साइड से और दो सेंटीमीटर ही इस साइड से हमने ले लिया, ठीक है। इसी लाइन पे आप ले लीजिए, ठीक है दोस्तों। आपने ले लिया दोस्तों। अब दोस्तों आपको क्या करना है, इस वाले पॉइंट को इस वाले पॉइंट से ऐसे मिला देना है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों आपकी दो प्लेटें जो हैं ये तैयार हो गई है, ठीक है, दो प्लेटें आपके तैयार हो गई। ये दोस्तों सिंगल प्लेट ये वाली और ये वाली डबल प्लेट, ठीक है, एक प्लेट दो प्लेट। अब दोस्तों जो ये बीच में है वो दोस्तों हम बीड लगाएंगे, ठीक है। दोस्तों बीड हम कैसे लगाएंगे वो आप देख सकते हैं, ठीक है। तो हम बीड लगाना शुरू करेंगे अब। इससे पहले दोस्तों आपको ये जो बेस लाइन ली थी आपने इसे मिटा दीजिए, ठीक है। मिटाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि आपको कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हैं आप, यहाँ से वेल्डिंग लगानी हो यहाँ से लगानी हो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन दोस्तों एक ही जैसा लगाए कि आप ऐसे लगा रहे हैं तो ऐसे ही लगाएं, अगर दोस्तों ऐसे लगा रहे हैं तो ऐसे ही लगाएं, ठीक है। नहीं तो दोस्तों हमारा गलत ख़राब दिखेगा कि आपने एक साइड ऐसे लगा दिया फिर दूसरी साइड से ऐसे लगा रहे हैं तो गलत हो जाएगा, ठीक है। तो हम यहाँ से शुरू कर देते हैं, पहले हम इसी को भरते हैं, ठीक है। अब दोस्तों आराम आराम से लगाइएगा बीड, नहीं तो दोस्तों ख़राब हो सकता है, ठीक है। वेल्डिंग बीड हो सके तो दोस्तों साफ लगाएं आप, ठीक दोस्तों। तो यहाँ तक ये हो गया। आप दोस्तों ये लगाएंगे, आप दोस्तों बिल्कुल ही आराम आराम से लगाएं और हो सके तो आप अपनी पेंसिल को जो है साफ़ करके रखें, नहीं तो बीड आपकी अच्छी नहीं आएगी, ठीक है। देखिए दोस्तों कितनी हमारी स्मूथ बीड आ रही है, ठीक है।
ठीक है दोस्तों, तो आपकी जो है ये वेल्डिंग बीड लग चुकी है अब आपकी फ्लैट इस पर स्क्वायर ButtJoint पे। अब दोस्तों हमें क्या करना है, डायमेंशन देनी है। तो ठीक है, तो डायमेंशन देने के लिए दोस्तों ये आपकी अलग प्लेट है, ये आपकी अलग प्लेट है। तो दोस्तों हम दोनों में डायमेंशन देंगे, आप ध्यान रखें इसको। तो दोस्तों यहाँ से देख सकते हैं आप, इसको आप फाइव सेंटीमीटर यहाँ से गैप दे दें और यहाँ से गैप देने के बाद यहाँ से आपको लेना है, ठीक है। तो यहाँ से मैं दस एम एम ले रहा हूँ नीचे, ठीक है, और इधर भी दोस्तों लेंगे हम, ठीक है। आप इसको बड़े ही प्यार से बनाएं, नहीं तो दोस्तों ख़राब हो जाएगा आपका। आराम आराम से हर चीज़ करें, ठीक है। जब डायमेंशन देनी हो तो और भी ध्यान से, ठीक है दोस्तों। ऐसी लाइन लगाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे भी ऐसी सेम लगानी है। पाँच एम एम का ऊपर गैप छोड़ के नीचे जो है दस एम एम की छोटी सी लाइन आपको ड्रॉ करनी है। जैसे कि मैं यहाँ छोड़ के यहाँ तक ऐसी लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है। अब दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा ये तैयार हो गया। अब दोस्तों आपको क्या करना है कि आपके इसके सेंटर में आना है, इन लाइनों के सेंटर में, और दोस्तों आपको एक लाइन जो है इनके सेंटर में ऐसे ड्रॉ कर देनी है और उसके बाद आपको तीर का निशान जो है लगाना है, ठीक है। तो दोस्तों आप ये मैंने ड्रॉ कर दी यहाँ और ये मैंने यहाँ ड्रॉ कर दी, ठीक है। अब दोस्तों सेम इधर भी चलेंगे हम, इधर भी हम ऐसे करेंगे, बीच में सेंटर में जाएंगे और इधर भी जो है हम एक लाइन ऐसे ड्रॉ कर देंगे, ठीक है। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों आपको क्या करना है कि आपको तीर का निशान बनाना है स्पीड में, ठीक है दोस्तों। तो आपका जो है तैयार हो गया, ठीक है। यहाँ पे आप हंड्रेड डाल डाल दें और यहाँ पे फिफ्टी डाल दें और यहाँ पे भी आप फिफ्टी डाल दें, ठीक है, ठीक है। अब दोस्तों आपको यहाँ लिखना है वन प्लेट और ये आपका टू प्लेट, ठीक है। अब दोस्तों क्या करना है आपको कि आप जो है इसमें लिख सकते हैं, आप क्या लिखेंगे यहाँ पे, ये जो दोस्तों आपका है ऐसे तीर का निशान निकालें यहाँ से, ठीक है, इसमें से जैसे कि ये और मैं इधर से ये, ठीक है। तो ये आप ये लिख सकते हैं यहाँ पे वर्क पीस, तीर का निशान बना दीजिए पहले, और यहाँ पे लिखेंगे आप वर्क पीसीज लिखेंगे तो दोस्तों हमारे पास दो पीसीज है, टू प्लेट्स है, ठीक है। अब दोस्तों ये आपका क्या है, ये जो है आपने लगाई है तो ये आपका हो जाएगा ये आपका हो जाएगा वेल्डिंग बीड। ठीक दोस्तों, तो आपने ये जो है ButtJoint जो है तैयार कर दिया। अब दोस्तों इसके बारे में और भी हमें लिखना होता है, जो दोस्तों नहीं लिखते हैं तो हमारा कुछ गड़बड़ हो सकता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे ज़रूर लिखें, यहाँ पे नोट में, note all dimension in M M. ठीक दोस्तों, तो ये लाइन आपको हर डायग्राम में लिखना ज़रूरी है, क्योंकि जो दोस्तों हमने सौ पचास पचास दिया है, ये दोस्तों हमारे डायमेंशन है जो हमारे सब किस में एम एम में है, ठीक है। तो दोस्तों और आपको इसमें लिखना है सीक्वेंस ऑफ जॉब के कैसे आपने जो है जॉब तैयार करी, तो वो भी हम लिख देते हैं जल्दी जल्दी, ठीक है। तो यहाँ स्टार्ट करेंगे, आप साइड में लिखेंगे ताकि आपका कुछ ख़राब ना हो, ठीक है। तो यहाँ से मैं लिख रहा हूँ, देख सकते हैं आप, सीक्वेंस ऑफ जॉब, यहाँ लिखेंगे आप मार्किंग, जो भी आपने किया वो लिख सकते हैं यहाँ पे। तो पहले हमने करेंगे प्लेट की मार्किंग, उसके बाद दूसरा स्टेप आपका होगा कटिंग, उसके बाद क्या किया हमने प्लेट की कटिंग, उसके बाद क्या करी आपने फाइलिंग, ठीक है दोस्तों। और उसके बाद आपने क्या किया, फाइलिंग करने के बाद इसको ले जाएंगे आप, उसके बाद चेकिंग भी कर सकते हैं, लेकिन आप ले जाएंगे सीधा इसको वेल्डिंग प्लेस पे, तो यहाँ लिखेंगे place of the welding table, ठीक है दोस्तों। नहीं दोस्तों आपके जो भी टीचर लिखवाए वो आप यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। लेकिन दोस्तों आपको ये जो है लिखने बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है, ताकि आपको जो एग्जामिनर है या फिर आपका टीचर है वो दोस्तों समझ जाए कि आपने कैसे जो है पीस को प्रिपेयर किया है, ठीक है। तो यहाँ लिखें आप वेल्डिंग टेबल के पास लेके आप क्या करेंगे वहाँ पे, अब दोस्तों उस पर लगाएंगे हम मेक, अब दोस्तों स्ट्रेट बीड लगेगी इस पर, तो हम यहाँ पे लिख देंगे मेक ButtJoint लिख देते हैं, make butt joint on, make butt joint on arc welding. यहाँ पे दोस्तों ऑन मत लिखिए, यहाँ पे आर्क वेल्डिंग दीजिए सीधा, ठीक है। Make butt joint arc welding जो भी है, मेक ButtJoint लिख दीजिए, बस इतना ही चल जाएगा। उसके बाद आप छठा पॉइंट लिख दीजिए, रिमूव Remove remove slag on chipping hammer, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों सातवां पॉइंट आप लिख सकते हैं, जो लास्ट में आपका क्या हुआ, कंप्लीट हो गया जॉब, तो कंप्लीट कंप्लीट द जॉब, ठीक है दोस्तों। दोस्तों इसमें कोई गड़बड़ हो स्पेलिंग स्पूलिंग तो थोड़ा एडजस्ट कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि दोस्तों मैं जो है बिना देखे बना रहा हूँ और थोड़ी बहुत मिस्टेक तो हो ही जाती है, ठीक है। तो मेरे हिसाब से तो कोई मिस्टेक नहीं लग रही, लेकिन आपको लगे तो आ, उसको मेंशन कर दीजिए कमेंट बॉक्स में, ठीक है दोस्तों। कैसी लगी वीडियो आपको? वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को आपको सिंपल सा लाइक करना है, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों आप अपने सुझाव जो है, अपने फीडबैक जो है हमारे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, ताकि हम और भी अच्छा वीडियो बनाने की कोशिश करें, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। Thanks for watching.